सुप्रीम कोर्ट ने आज योगी सरकार को एंटी-सीएए प्रोटेस्टर्स से रिकवरी में ऐठे सारे पैसे लौटाने के लिए आदेश दिए। ये नए भारत का पहला ऐसा वाकया था जब प्रोटेस्टर्स को इस तरह नोटिस देकर उनसे सरकारी माल के नुकसान की रिकवरी की गई थी। और इसी नए भारत को लेकर सिंगापुर के प्रधानमंत्री ने भी टिप्पणी कर दी है। और मजेदार बात यह है कि आज के भारत की तुलना Nehru के जमाने से कर दी है, यानी Nehru जी की तारीफ कर दी है। मोदी सरकार काफी खफा है। क्या, क्यों, कैसे, इस पर मैं आगे तफसील से बात करूंगा, लेकिन बात चूंकि नए भारत की है तो हिंदुत्व की राजनीति की बात क्यों ना की जाए। इसके मुतालिक BJP के अमेठी विधायक, तिलोल सीट से विधायक Mayankeshwar Singh का एक वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है इन दिनों। वही अपने इलाके में घूम रहे हैं और हिंदू मुस्लिम वाली नफरत बांट रहे हैं। आप उनकी भाषा सुनिएगा तो आपको पैटर्न साफ नजर आएगा कि आखिर UP में BJP किस हद तक डेस्परेट हो चुकी है, मगर वोट उनके हाथ से फिसलता जा रहा है। ये चूंकि BJP के एक जिम्मेदार नेता हैं और विधायक हैं, इसलिए मैं ये वीडियो आपको दिखा रहा हूं। हालांकि वीडियो में इन विधायक जी की भाषा कतई अभद्र, आपत्तिजनक और नफरत से लबरेज है।
हिंदुस्तान का हिंदू अगर एक बार जाग गया ना तो ये दाढ़ी यहाँ से नोच के यहाँ पीछे चुटिया बना देगा। और हिंदुस्तान में रहना है तो राधे राधे कहना पड़ेगा, और वरना बंटवारे के समय जो सब पाकिस्तान गए थे आप भी चले जाइए, यहाँ कोई जरूरत नहीं।
पता नहीं चुनाव आयोग ने इस वीडियो का संज्ञान लिया या नहीं, मगर आश्चर्य नहीं होगा अगर ये उनके रडार पर न आए। Mayankeshwar Singh हिंदुस्तान के हिंदुओं की बात तो ऐसे कर रहे हैं मानो ये उनके ठेकेदार हों हिंदुओं के, मगर अभी तो UP की बात कर लीजिए। मयंकेश्वर जी, BJP नेताओं की रैलियों में भीड़ सिकुड़ती जा रही है। जनता BJP नेताओं का अभिवादन तक स्वीकार नहीं कर रही। दरअसल UP की जनता, जिसमें हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई सब जाति और धर्म के लोग हैं, वो जनता अब जाग चुकी है। पांच साल लगा और इतना ही वक्त संविधान भी देता है, लेकिन जनता जाग चुकी है और असरदार तरीके से और ईमानदारी से वोटिंग के दिन अपने मतों के अधिकार का प्रयोग कर रही। योगी जिस bulldozer की बात करके जनता के एक वर्ग को बार-बार डरा रहे हैं, दरअसल एक bulldozer पब्लिक के पास भी है, वोट का bulldozer.
जमीन पर यह साफ दिख रहा है कि जनता ने योगी, मोदी, शाह का ध्रुवीकरण का कार्ड रिजेक्ट कर दिया। इस बार नतीजे आने के बाद BJP वाले पूछेंगे कि हमारे वोट कौन ले गया, तो पब्लिक ने जवाब सोचकर रखा है, बोल देंगे कोको उड़ाकर ले गई। कोको पर तो अब कई मीम भी बन चुके हैं, वायरल हैं, मालूम है ना। नमस्कार, मैं हूं आपका NewsBaaz प्रभात चुंगलू। मेरा आज का सवाल, क्या योगी सरकार ने सांप्रदायिक कार्ड खेलकर अपनी ही किस्मत पर bulldozer चला दिया है? अपने जवाब हां या ना में जरूर दीजिएगा। Mayankeshwar Singh को ऐसी नफरत भरी बातें बोलने की इंस्पिरेशन किससे मिलती होगी? तो मैं आपको यहां पर बता दूं कि मुख्यमंत्री yogi adityanath ने हाल ही में एक वीडियो सर्कुलेट किया था जिसमें उन्होंने वोटर्स से अपील की कि BJP को ही वोट दीजिएगा ताकि UP, बंगाल, कश्मीर और केरल ना बने। ऐसा योगी ने क्यों बोला, इसको समझने के लिए रॉकेट साइंस नहीं बल्कि हिंदुत्व सोच की समझ चाहिए। जम्मू कश्मीर मुस्लिम बहुल राज्य है, केरल में लगभग 26% मुसलमान, तो ममता बनर्जी वाले पश्चिम बंगाल में 27% मुसलमान है। योगी जी का इशारा साफ था, लेकिन योगी जी से सवाल यह पूछा जाना चाहिए कि हिंदू राष्ट्र बनाने का सपना देखने वाले हिंदुत्ववादियों का शासन पिछले सालों में कैसा था, यह भी देश और UP की जनता ने देखा कि किस तरह से उन सरकारों ने लोगों के विश्वास को नुकसान पहुंचाया है और विकास की कैसी उल्टी गंगा बहाई है। उसी हिंदुत्ववादी विकास की कड़ी में योगी सरकार ने सैकड़ों anti-CAA प्रोटेस्टर्स के खिलाफ सरकारी प्रॉपर्टी के नुकसान, माल के नुकसान की भरपाई के नोटिस दे दिए, उनसे रिकवरी की नोटिस। लेकिन आज लगभग 3 साल बाद देश के सर्वोच्च न्यायालय ने ये नोटिस ही अवैध ठहरा दिया, क्योंकि उसने कहा कि ऐसा कोई कानून ही नहीं था जिसके तहत आपने उन लोगों को नोटिस दिया, 274 लोगों को। और योगी सरकार ने कहा कि उन सभी लोगों के पैसे आप वापस कीजिए और जो उनकी आपने प्रॉपर्टी भी अटैच की थी वो भी छोड़िए उन्हें। Anti-CAA protesters के खिलाफ रिकवरी वाली ये कार्रवाई करके योगी दरअसल अपनी हिंदुत्ववादी छवि भी एस्टेब्लिश करना चाहते थे। 2019 की बात है, 2017 में उन्होंने सत्ता संभाली थी, क्योंकि anti-CAA protester जिनको UP सरकार की नोटिस गई वो सभी लोग दरअसल अल्पसंख्यक समुदाय से थे। वही प्रोटेस्टर्स जिनके बारे में ये कहा गया कि वो देशद्रोही हैं, एंटी नेशनल हैं। मगर सुप्रीम कोर्ट ने आज इन सारी नोटिस पर एक तरह से फुल स्टॉप लगा दिया, कहा वापस लीजिए, और UP सरकार ने वापस ले भी ली है। ये तो भारत के सुप्रीम कोर्ट के तेवर थे। नए भारत में क्या कुछ चल रहा है और Nehru के भारत से वो कितना अलग हो चुका है, इसको लेकर आज सिंगापुर के प्रधानमंत्री ली सुन लुंग ने भारत को ही उपदेश दे डाला।
ली सिन लुंग ने अपनी संसद में खड़े होकर भारत के पूर्व प्रधानमंत्री जवाहरलाल Nehru की तारीफ कर दी। कहा, देश को आजादी दिलाने के बाद आदर्शों वाला नया भारत Nehru बनाकर गए और आज भारतीय संसद में ऐसे कई सांसद हैं जिनकी आपराधिक छवि है। कहने को भारत और सिंगापुर के बीच अच्छे सामरिक और ट्रेड रिश्ते हैं, फिर भी सिंगापुर के प्रधानमंत्री ली सिन लुंग ने ऐसा क्यों कहा यह तो नहीं मालूम, पर जाहिर तौर पर भारत सरकार को यह बात नागवार गुजरी। हाई कमिश्नर को समन किया गया और उनको बताया गया कि ये बातें जो प्रधानमंत्री ने बोली वो गैर जरूरी थी। लेकिन ये समझ में नहीं आया कि भारत सरकार को क्या पसंद नहीं आया। एक विदेशी प्रधानमंत्री के मुंह से Nehru की तारीफ पसंद नहीं आई या फिर आपराधिक रिकॉर्ड के कुछ सांसदों का चुना जाना, क्योंकि यह भी फैक्ट है कि पिछले एक दशक में संसद में क्रिमिनल रिकॉर्ड वाले सांसदों की संख्या बढ़ी है। एसोसिएशन ऑफ डेमोक्रेटिक रिफॉर्म्स की रिपोर्ट यह कहती है कि मौजूदा संसद में 43% सांसदों के क्रिमिनल रिकॉर्ड हैं, पांच सौ उनतालीस में से 233 सांसदों के, और इनमें से 116 सांसद BJP के हैं। लेकिन आपसे और हमसे तो अब तक यही बताया जाता रहा है कि भारत में सब चंगा सी, कोरोना में ऑक्सीजन की कमी से कोई नहीं मरा जी, सबको नौकरी मिल गई जी, सबके अकाउंट में 15 लाख रुपए आ गए जी, यहां सब सुख शांति है जी। और फिर चुनाव आते ही ये अपने वो मुखौटे उतार फेंकते हैं और फिर बात होती है अस्सी बीस की, अली बजरंग बली की, गजवाए हिंद की, चोटी की, दाढ़ी की, टोपी की। लेकिन पब्लिक समझदार है, सब जानती है, उसके पास जवाब तैयार है। वोट कोको उड़ाकर ले गई। मेरा आज का सवाल दोहराता हूं, क्या योगी सरकार ने सांप्रदायिक कार्ड खेलकर अपनी ही किस्मत पर bulldozer चला दिया है? अपने जवाब हां या ना में जरूर दीजिएगा। तो ये थी आज की NewsBaazi। फिर मिलेंगे एक नई NewsBaazi के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।